दोस्तों नमस्कार आप देखने हैं दा बी एनवाई नियूज सत्यका परतीक दा बी एनवाई नियूज मैं भी वेकर नंजादव नितीश कुमार के मंत्री रमेश रिसीदेव के काफीले पर कल सुपॉल के बजार में जबर्दस्त हमला आम लोगों ने कर दिया ऐसा कहा जा रहा है कि पुलिस को उस हमले से बचाने में काफी जद्दो जहद करनी पड़ी और मंत्री जी को बचाने में सहित कई पुलिस वाले गायल हो गए सैकरो लोगों ने लाठी डंटा और पत्थर से हमला मंत्री के काफिले पर कर दिया मंत्री रिसीदेव को जान बचाना मुश्किल पड़ गई तब जाकर SDO ने हच्छेप किया लाठियां चलाना पडारम की पुलीस और कई राउंड गोली पुलीस को चलानी पड़ी जिसके बाद रमेश रिसीदेव मंत्री बालवाल बचे कहा जाता है कि पैक्स चुनाओ के गिंती में पैक्स के सदसगन के हार जाने के बाद धरना परदरसन कर रहे थे इसी बेच मंत्री के काफिले वहां पहुँच गए और लोगों की गुस्ता भड़क उठी और लोगों ने उन पर हमला कर दिया हमला में किसी तरह जान बचाने में मंत्री नितीस के मंत्री रमेश रिसीदीव सफल हुए मगर वहां लाठियां पुलीस की चली गोलियां चली लोगों में भगदर मचा दू दर्जन से अधिक साइकिल जब्त की गई है एक दर्जन मोटर साइकिल जब्त किया गया और काफी हंगामा हुआ देर सो से अधिक बेक्ती पर फयार दर्ज की गई नव बेक्ती को एक गिरफदार पुलीस ने किया ऐसी सूचना प्राप्त हो रही है कि मंत्री मदे पूरा जा रहे थे और भीर ने उन्हें घेर लिया अगर पुलीस वाले सही वक्त पर नहीं पहुचते तो बड़ी घटना घटित होने की संभावना बेक्त की जारी है इससे आपको पता चल सकता है कि नितीस सरकार और नितीस सरकार के मंत्री के बिरोध में जनता का अक्रोस अब सरकों पर फूट पड़ा है इन लोगों को देखते ही जनता के अंदर में उबाल आ जाता है और लोग लड़ने भिरने को तियार हो जाते हैं रमेश रिसी देव जो काफिले लेकर जा रहे थे पुलिस ने उन्हें बाल बाल बचा लिया और कई लोगों को गिरफदार किया कई लोगों पर फाई आर दरजुआ जो मैंने बताया मरे वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें कॉमेंट करें सब्सक्राइब करें